Dear students, क्या आप इस क्वेश्चन को थर्टी सेकेंड्स में सॉल्व कर सकते हैं? यस और नॉट? अगर आप कर सकते हैं तो दैट्स गुड, अगर नहीं कर सकते हैं फिर भी दैट्स गुड, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको यकीन देता हूं आप इजीली कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में जो हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वो ट्रिक्स की मदद से करेंगे। तो let's start without wasting in time. Friends, इस वीडियो में हम ट्रिक्स के साथ कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जो कि Handshake से रिलेटेड है। Is like at the end of meeting ten people shake hands with each other, how many handshakes will there be total? यानी कि एक मीटिंग में दस पीपल जाते हैं और वो एक दूसरे से Handshake करते हैं, तो टोटल Handshake कितने होंगे? तो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट्स भी होते हैं और बहुत ही हार्ड होते हैं। तो इस वीडियो में हम ट्रिक्स के साथ सीखेंगे। तो ट्रिक्स शॉर्टकट होती है, इसका थर्टी सेकेंड्स में आप जवाब निकाल सकते हैं। डियर students, तो इस वीडियो में हम दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये दो क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे और आप इसकी प्रैक्टिस करना, तो ऐसे आप हज़ार क्वेश्चन भी इजीली कर सकते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है वो भी इस तरह का है, जैसे कि at the conference five member shake hands with each other, how many total numbers of handshakes occurred. Same question है, तो अगर हम एक करेंगे तो दूसरा आप खुद ही कर लेंगे, तो हम दो इसमें करेंगे, आप जितनी मर्ज़ी उतनी कर सकते हैं बाआसानी। And as you know that concept is power, concept power होता है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए मैं आपको एक सादा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ, वो एग्जाम्पल करने के बाद हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन। कॉन्सेप्ट इज पावर, तो कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए हमने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, तो इस एग्जाम्पल की मदद से आप अच्छे तरीके से समझ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, एग्जाम्पल बहुत ही आसान है। एग्जाम्पल इस तरीके का है कि चार लोग हैं, वो एक दूसरे से Handshake करेंगे तो कितने Handshake होंगी। तो फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। तो सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। अब देखें ए बी सी डी, ये चार लोग हैं, ए अलग, बी अलग, सी अलग, डी अलग। तो ये एक दूसरे से Handshake करेंगे तो कितने हैंडशेक्स होंगे, चले देखते हैं। अब देखें सबसे पहले ए बी से Handshake करेगा, फिर जो ए करेगा सी से Handshake करेगा, फिर जो ए है वो डी से Handshake करेगा। यानी कि ए ने तो अपना काम कर लिया, ए ने तो सबसे Handshake कर लिया। अब देखें ए ने तो अपना काम कर लिया, अब बी की बारी है। बी पहले सी से Handshake करेगा, फिर डी से Handshake करेगा, ए से नहीं करेगा क्योंकि ए से मिल चुका है, वो पहले ही ऑलरेडी मिल चुका है, ऑलरेडी वो हाल वाल पूछ चुके हैं, तो वो ए से नहीं करेगा, वो सिर्फ सी और डी से करेगा। तो अब देखें सी सिर्फ डी से Handshake करेगा क्योंकि ए और डी भी मिल चुके हैं, ए और बी भी मिल चुके हैं, ए और सी भी मिल चुके हैं, बी और सी भी मिल चुके हैं, बी और डी भी मिल चुके हैं। अब सी डी से मिलेगा क्योंकि सी बी से पहले ही मिल चुका है, सी ए से पहले ही मिल चुका है, अब रिमेनिंग जो है वो डी है, तो सी डी से सिर्फ मिलेगा। तो इस तरह से देखें सब एक दूसरे से मिल चुके हैं। अब आते हैं ट्रिक की तरफ।
तो फ्रेंड्स ट्रिक से पहले आप ये काउंट कर लेंगे कि टोटल कितनी Handshake हुई, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि चार जो मेंबर्स एक दूसरे से Handshake करेंगे तो जो हैंडशेक्स होगी वो छः होगी। तो अब ट्रिक की तरफ आते हैं। तो फ्रेंड्स ये ट्रिक है total number multiply total number minus one और डिवाइडेड बाय टू। तो टोटल नंबर यहाँ पर कितने हैं? फोर है। टोटल नंबर ऑफ पीपल फोर, तो फोर से सबसे पहले हम माइनस करेंगे एक, तो जो फिर टोटल नंबर से उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि फोर से एक गया तीन, तीन को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, तो फोर से मल्टीप्लाई करने के बाद ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व को हम डिवाइड करेंगे टू से तो सिक्स आएगा। तो हमने प्रैक्टिकल किया वहाँ पर भी सिक्स आंसर आया और जो ट्रिक यूज़ किया वहाँ पर भी सिक्स आया। तो डियर students अब जो क्वेश्चन है वो ट्रिक के साथ सोल्व करते हैं। At the end of meeting ten people shake hand with each other, how many handshakes will there be total. तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखें, सबसे पहले हमको टोटल नंबर से एक माइनस करना है, फिर जो माइनस करने के बाद हमको टोटल नंबर से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर देखें टेन से एक गया नाइन, नाइन को मल्टीप्लाई गया टेन से तो नाइन्टी आ गया, नाइन्टी को डिवाइड किया टू से तो फोर्टी फाइव आंसर आया। तो फोर्टी फाइव जो आंसर है वो करेक्ट आंसर है। देखें थर्टी सेकेंड्स भी नहीं लगे हमको। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी इस तरीके का है। At a conference five members shake hands with each other, how many total numbers of handshakes occur. तो यहाँ पर भी हमें टोटल नंबर से एक माइनस करना पड़ेगा और उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टोटल नंबर से, तो आएगा आंसर ट्वेंटी, ट्वेंटी को टू से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा टेन, तो टेन आंसर राइट है, तो टेन ही इसका जवाब है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने बोला कि कॉन्सेप्ट पावर, कॉन्सेप्ट पावर होता है, इसी तरह शेयरिंग इज केयरिंग। अगर आप अपने फ्रेंड्स की, अपने रिलेटिव की केयर करते हैं तो इस वीडियो को शेयर भी कर दें।